असलाम अलेकूं फ्रेंड्स आइकेदर एसेफी में आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे डाल वड़े चने की डाल के डाल वड़े यह देखिए कितने कुरकुरे हैं उपर से और आपको दिखाते हुँ यह अंदर से उतने ही सौफ्ट है आएए देखते हैं यह किस तरीके से बनाया जाता है यह पाव किलो चने की डाल को मैंने दो-तिन घंटे के लिए धोकर विगा कर रख दी थी अभी हम इसे पीसेंगे अभी हम इसे पीस लेंगे और पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है इसमें दाल को देखी मैंने बारिक पीस के ले ली हूँ अभी हम इसमें डालेंगे दो बारिक कटे हुए प्याल और दालेंगे चार बारिक कटी ही हरी मिर्ची एक चम्मस जीरा दो चम्मस दालेंगे बड़ी सोफ बड़ी सोफ दालने से वड़े में बहुत अच्छा टेस्ट आता है बारिक कटी हुए कड़ी पत्ता नमक दालेंगे स्वात के हिसाब से और दालेंगे बारिक कटी भी कोत्मीर पाउ चम्मस दालेंगे खाने का सोड़ा और इन सारी चीज़ को हम अच्छे से मिक्स करेंगे देखिए अच्छे से mix हो चुके, चले अभी से fry करते हैं तेल को मैंने गरम करने के लिए रब दियूँ, तेल अभी गरम हो चुका है सबसे पहला हम दाल हातों में लेंगे थोड़ा सा और इसे इस तरीके से फैला लेंगे अब इसे बड़े आराम से हम तेल में डालेंगे इसी तरह हमें सारे बड़े को डालना है अब इसे चार तरह से लाल होने देंगे इसे हमें अल्टा पल्टा कर फ्राई करना है ताकि ये चारो तरब से अच्छे से लाल हो जाए और क्रीस्पी बने देखे हमारे बड़े इक्डम क्रीस्पी फ्राई हो चुके हैं अभी हम इसे निकाल लेंगे इसी तरह हम सारे बड़े कर लेंगे माशाणला देखे दाल बड़े बनकर तैयार हो चुके हैं वीडियो पसंद आए तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जरूर बताना दाल बड़े कैसे बने अल्ला हाफिज